एवरीवन, आज के इस वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे the meeting pool और ये स्टोरी लिखी है रस्किन बॉन्ड ने। तो विदाउट एनी फर्दर डिले हम स्टार्ट करते हैं अपने इस लेसन को। The meeting pools is a beautiful short story. जो मीटिंग पूल है वो बहुत ही सुंदर शॉर्ट स्टोरी है, रिटन बाय रस्किन बॉन्ड, और इसे रस्किन बॉन्ड ने लिखा है। अबाउट थ्री फ्रेंड्स, ये किसके बारे में है? तीन दोस्तों के बारे में है। हु टेक अ प्लेज, और उन्होंने प्रतिज्ञा ली थी to return to their favourite pool after ten years. और उन्होंने क्या प्रतिज्ञा ली थी कि वो अपने टेन ईयर्स बाद अपने उस फेवरेट जगह पर, उनकी फेवरेट जगह थी वो पूल, इसीलिए इस टाइटल के अंदर हमें सबसे पहले यही दिखाया है the meeting pool. Meeting माना कोई ना कोई दोस्त मिलेंगे, और इन्होंने इसका नाम मीटिंग पूल रखा कि यो, क्योंकि ये यहाँ पर हमेशा रोज़ मिलते थे, तो इसीलिए इस पूल का नाम इन्होंने the meeting pool रखा है। इसी के बारे में ये स्टोरी है। तीन दोस्त हैं इसके अंदर जिनका नाम है सोमी, अनिल और रस्टी। जो रस्टी है वो खुद नैरेटर है, वो हम आगे देखते हैं। Okay, <clears throat> the best part of their childhood revolves around pool. जैसे कि मैंने आपको बताया कि इनका बचपन भी यहीं बीता था, इसीलिए इन्होंने ये इनके लाइफ का बहुत ही बेस्ट पार्ट था जो किसके अराउंड रिवॉल्व कर रहा है, उस पूल के अराउंड रिवॉल्व कर रहा है। Which was discovered, अब इस किसके द्वारा ये खोजा गया, which was discovered by Rusty. यहाँ पे रस्टी शॉर्ट फॉर्म है रस्किन बॉन्ड का। The narrator of the story, देखिए ये नैरेटर है जिन्होंने ये स्टोरी को नरेट किया है। तो यहाँ पे ये कहा गया है कि which was discovered by the Rusty's narrator of the story and thus came to be known as Rusty's pool. और इसको अब हम कहने लगेंगे रस्टीज पूल। इनके फ्रेंड ने जैसे ही रस्टी ने इस रस्टी ने इस पूल को डिस्कवर्ड किया तो इनके फ्रेंड्स ने इस पूल का नाम क्या रख दिया, रस्टीज पूल। जैसे जिसके द्वारा ये डिस्कवर्ड किया गया उसी के नाम के ऊपर इस पूल का भी नाम रस्टी पूल रख दिया गया था। And thus came to be known as the Rusty's Pool. As soon as Rusty's discovered the pool near the ravine. अब रेविन का मतलब क्या होता है, नाला, गली, इरोजन जहाँ से होता है, मतलब एक संकरी सी गली हम कह सकते हैं, इस टाइप की गली जो नाला नहीं होता नदी के पास, उसमें यहाँ पे इस पूल को खोजा गया था। तो as soon as Rusty's discovered the pool near the ravine, he was excited to convey the news to his friends. अब जैसे ही रस्टी एक दिन uh, जा रहा था, उसने एक पूल देखा और सबसे पहले अपने गांव के पास में जो पूल देखा, रेविन के पास में, नाले के पास में, तो वो सबसे पहले वो खबर किसको बताना चाहता था, वो अपने दो बेस्ट फ्रेंड्स जो अनिल और सोमी थे उनको कन्वे करना चाहता था वो मैसेज। जैसे हम किसी को कोई भी मैसेज बताते हैं तो यहाँ पे कन्वे का मतलब है वो उन तक पहुँचाना चाहता था। ओके, तो the secret वन मिनट हम्म तो the secret pool became their meeting pool और इसी पूल को वो लोग सीक्रेट पूल बनाते हैं क्योंकि इन, इसका जो खोजा गया था वो रस्टी के द्वारा खोजा गया था तो वो उसे बहुत ही सीक्रेटली रखना चाहता था और उसे हमेशा मीटिंग पॉइंट बनाना चाहता था। दे इंगल्ज इन एक्टिविटीज़ अब वो तीनों दोस्त क्या करते थे? दे इंगल्ज वो हमेशा लगे रहते थे एक्टिविटीज़ में लाइक फिशिंग स्विमिंग रेसलिंग इन सब वो मछलियाँ पकड़ते थे वहाँ पे और स्विमिंग करते थे रेसलिंग करते थे एंड बफेलो राइड्स और वो बफेलो पे राइड्स भी करते थे क्योंकि हम देखते हैं किसान वगैरह अपनी गाय भैंसों को जो पास में पूल होते हैं उसमें नहलाने के लिए लेकर आते हैं या फिर वो अपनी डेली टू डेली एक्टिविटी करते हैं। तो उसके अंदर बहुत सारे बच्चे भी थे वहाँ पे, लेकिन जैसा कि रस्टी ने उस पूल को खोजा था तो वो वहाँ पे वो सब मिलके ये काम करते थे और वो उसे सीक्रेट पूल बनाना चाहते हैं अपने मीटिंग प्लेस के लिए। उसके बाद हम देखते हैं next the pool not only symbolised the bond of friendship between them ये पूल सिर्फ़ एक माध्यम नहीं था, एक सिंबलाइज करने का ये नहीं था उनके फ्रेंडशिप के बीच में कि उनकी फ्रेंडशिप है इस पूल के कारण, बल्कि क्या था but also become a part of their consciousness उनकी कॉन्शियसनेस का एक पार्ट था कि मतलब कि निर्मल मन बच्चों में बहुत छलावा नहीं होता है, कपट नहीं होता है, वो हमेशा मिलते थे। तो ये यहाँ पे एक सिंबलाइज कर रहा है, उनकी बहुत ही गहरी दोस्ती को सिंबलाइज कर रहा है साथ साथ में उनकी कॉन्शियसनेस को भी सिंबलाइज कर रहा है। They decided to return on fifth April nineteen sixty four mid day अब वो क्या करते हैं, एक दिन प्लेस जब ले रहे होते हैं तो वो डिसाइड करते हैं कि हम 10 साल बाद पाँच अप्रैल के दिन दोपहर के समय में 1964 में वो मिलेंगे इसी ही जगह पर। तो वो बहुत ही प्रॉमिस करते हैं। लेकिन क्या होता है वो अपने प्रॉमिस को निभा नहीं पाते हैं रस्टी के अलावा। Rusty keeps up his words वो अपने वर्ड्स पे बना रहता है। Rusty comes to the pool और वो दस साल बाद 1964 को 5 अप्रैल के दिन रस्टी उस जगह पर आ जाता है, लेकिन उसके दोनों फ्रेंड जो अनिल और सोमी होते हैं वो नहीं आ पाते हैं वहाँ पे। Rusty was the only one who went to the pool only वही एक जाता है ऑन the schedule day और जो शेड्यूल दी हुई रहती है उस समय रस्टी वहाँ पर मौजूद होता है। He was disappointed that his friends didn't keep up their promise और वो बहुत ही ज़्यादा निराश हो जाता है कि वो अपनी उस जगह पर फ्रेंड्स को ना पाकर बहुत ही निराश हो जाता है डिसअपॉइंटेड हो जाता है, क्योंकि उसके फ्रेंड्स ने बहुत ही पक्का वाला प्रॉमिस किया था, जैसे हम बचपन में करते हैं कि हाँ पक्का वाला प्रॉमिस तो वैसे प्रॉमिस को भी वो तोड़ देते हैं तो वो बहुत ही डिसअपॉइंटेड हो जाता है यहाँ पर आकर। However however There is no bitterness लेकिन फिर भी जो रस्टी है उसके मन में कोई बिटरनेस रैंकर्स नहीं है, क्योंकि नफरत कोई गिले शिकवे नहीं है। एज ही अंडरस्टैंड और वो समझ गया है that with the passage of time जैसे जैसे समय बीतता है their needs and priority change और जो उनकी जो महत्वाकांक्षाएँ वगैरह सब चेंज हो जाती है, उनकी ज़रूरतें चेंज हो जाती है, उनकी प्रायोरिटीज़ चेंज हो जाती है, क्योंकि समय सब कुछ बदल देता है और परिवर्तन ही संसार का नियम है, वो ये बात समझ जाता है। इसीलिए उसके मन में कोई भी दूर मतलब बिटरनेस नहीं है, कोई भी खारापन नहीं है और किसी के लिए भी कुछ कहते हैं ना बैडनेस नहीं है, वो बहुत ही सही अपने आप को समझ, समझा लेता है कि मेरे फ्रेंड्स नहीं आए तो ज़रूर उसे पता था जैसे अनिल बहुत ही बड़ा बिजनेसमैन बन गया है और सोमी जो है वो आर्मी में चला गया है। तो वो समझ जाता है इस बात को। हालाँकि हम इस समरी को रीड कर रहे हैं, लेकिन फुल स्टोरी भी हम अच्छे से पढ़ेंगे बुक से। सो, वो समझ जाता है। Their needs and priorities change हो जाती है लोगों की टू his amazement और उसको जो थोड़ा सा अचंभा भी होता है ही डिस्कवर्स अनदर पूल क्यों और क्योंकि उसको जब अचंभा कब होता है जब वो एक अलग पूल देखता है। देखिए जैसे कि हम देखते हैं एक पूल है वो यहाँ पे आज उसमें पानी भरा हुआ है ओके? हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। लेकिन कुछ समय बाद पानी जो नदी आ रही है, ये नदी है, ओके? ये नदी आ रही है, ये अपना रुख मोड़ लेती है। मान लीजिए पहले ये यहाँ तक आती थी, इसलिए इस गड्ढे में इसने पानी को फ्लो करवाया, लेकिन अब इस नदी ने इस और अपना मुख मोड़ लिया है। तो अब जो गड्ढा बनेगा या फिर जो तालाब या फिर कोई पॉन्ड बनेगा या पुल बनेगा, वो दूसरी जगह बनेगा, ये यहाँ बनेगा और पुराने वाला जो पुल होगा वो मिट जाएगा, ओके? क्योंकि नदी ने अपना रुख मोड़ लिया है। तो सेम बात वो कह रहा है कि जैसे किसी नदी अपना मुख मोड़ लेती है और एक तालाब दूसरी जगह शिफ्ट हो जाता है, वैसे ही समय के अनुसार जो दोस्ती है वो भी बदल जाती है और सब कुछ चेंज हो जाता है। लेकिन उसे आश्चर्य कब होता है? To his amazement he discovered another pool. जब वो दूसरा पुल देखता है, मैंने आपको कहा यहाँ पर पुल बन गया है और वहाँ पर अब वो पुल नहीं है, तो उसने देखा कि जिस तरह से पुल वहाँ पर नहीं है and another group of friends और अलग दूसरे ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स स्प्लैशिंग मतलब गिराना, एक दूसरे पे छिड़काना या फिर आ, कोई हम कहते हैं ना कि छींटे उछालना, खेलना कूदना, वो सब एक्टिविटी करते हुए वो दूसरे ग्रुप को देख रहा है। About in it he imagines himself, और वो क्या इमेजिन कर रहा है कि वही पुराना टाइम जब उसके तीनों दोस्त वो मिलके खेल रहे थे और उस प्लेस को वो इमेजिन कर रहा है। The story दस कन्वेज, और ये स्टोरी मैसेज कर रही है that life goes on come what may.
कुछ भी हो जाए, जीवन निरंतर चलता रहता है, किसी के लिए भी नहीं रुकता है। शो, शोमी और अनिल अपने जीवन में खुश हैं और वो शायद भूल चुके हैं अपने उस प्लेज को जो उन्होंने बचपन में किया था, उस प्रॉमिस को। तो ये स्टोरी हमें बताती है कि हमें किसी के लिए भी निर्भर नहीं रहना चाहिए और अपने लाइफ में चेंज होता ही है, सो हमें पुरानी यादों को भुला देना चाहिए जहाँ तक हो सके। ऐसा ही इसमें कन्वे किया गया है मैसेज कि फ्रेंडशिप फॉरएवर नहीं रहती है, वो सिर्फ थोड़े टाइम के लिए होती है, तो जितना टाइम मिले उसे एंजॉय करें और अगर आपको बाद में वो सेम फ्रेंडशिप नहीं मिलती है तो उसका पछतावा नहीं करें, क्योंकि लाइफ चलती रहती है, वो किसी के लिए भी नहीं रुकती है, चाहे कुछ भी हो जाए। यहीं पे कहा गया है कि लाइफ गोज ऑन, लाइफ जाती रहती है, चलती रहती है कम वाट में, चाहे कुछ भी आ जाए, कुछ भी हो जाए। तो ये स्टोरी बहुत ही ब्यूटीफुल थी और इसका जो समरी है मैंने वो पूरी आपके साथ एक्सप्लेन कर ली है। So thank you so much for watching my video और ऐसी शॉर्ट स्टोरी के लिए सब्सक्राइब करें।